जय Hind friends, good morning and स्वागत है आपका pramod sir Varanasi में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे upsssc द्वारा जो महत्वपूर्ण न्यूज़ है इसके विषय में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे lekhpal result जो जारी हुआ इसके विषय में और uppcs की नई vacancy के बारे में, AE vacancy के बारे में और जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ के रिजल्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाइए, बिल्कुल यहाँ से आपको ऑथेंटिक जानकारी मिलती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज सबसे पहले बात करेंगे lekhpal result के बारे में। तो आप सभी का जो लंबे समय से इंतजार था या लेखपाल के रिजल्ट के रेफरेंस में, तो आपका फाइनली लेखपाल का रिजल्ट देर रात शाम को जारी कर दिया गया। और हमने दो तीन दिन पहले ही बताया था कि आपका रिजल्ट इकतीस दिसंबर से पहले हर हाल में जारी होगा और सुबह की भी वीडियो में बताया था कि आपका रिजल्ट आज देर रात सात से आठ बजे के बीच जारी होगा। वह बात बिल्कुल सही हुई। अब देख लीजिए, हमने लगभग दो सप्ताह पहले, पंद्रह दिन पहले, यहाँ पर देख लीजिए अपलोड कब का वीडियो, वीडियो हुआ है ये भी देख लीजिए। दो सप्ताह पहले हमने वीडियो अपलोड किया था कि लेखपाल के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। तो आपका थर्ड लिस्ट का जो कट ऑफ जारी हुआ था, उसके बाद हमने एक जेन्युइन कट ऑफ के नाम से वीडियो बनाया था, तो वह हमारा जेन्युइन कट ऑफ ए रहा और आपका जो फाइनल कट ऑफ जारी हुआ ए रहा। तो आप मिला लीजिए, यह कट ऑफ बिल्कुल जो है मैच कर जाएगा आपसे। और हमने कट ऑफ बताया था कि आपका यूआर 80.5 से लेकर इक्यासी पॉइंट पच्चीस तक जाएगा। अगर इससे ऊपर जाता है तो भैया राम भरोसे रहेगा। और ओबीसी का अस्सी हमने बताया था, अस्सी से इक्यासी के बीच, और एसटी का बताया था सतहत्तर पॉइंट पचास और एसटी का उनहत्तर पॉइंट पचास, फीमेल का सतहत्तर से अठहत्तर के बीच हमने बताया था। तो यह कट ऑफ जो है आप देख लीजिए कट ऑफ कितना गया है, तो सतहत्तर पॉइंट पच्चीस यहाँ पर फीमेल का गया है। वहीं एसटी की बात करें, एसटी एससी की बात करें पचहत्तर देखिए यहाँ पर गया है, और हमने बताया था एसटी का सतहत्तर पॉइंट पचास, तो यहाँ पर कम गया है। एसटी की बात करें उनहत्तर पॉइंट पचास और यहाँ पर सड़सठ पॉइंट पचास गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फीमेल का कट ऑफ और उसके बाद आपका ओबीसी, तो लगभग हमने बताया था जो कट ऑफ बिल्कुल इसी के रेंज में है, एक दो नंबर आगे पीछे है, तो इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जो हमने एक्सपेक्टेड बताया था ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ था। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा जो भी यहाँ जानकारी दी जाती है बिल्कुल जेन्युइन जानकारी दी जाती है, जो बातें सत्य होती है वही चीज़ आपके साथ शेयर किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए आगे अपडेट के लिए, क्योंकि आगे जो भी vacancy आएंगी आपको सबसे पहले यहाँ पर इस चैनल पर जानकारी मिलेगी और बिल्कुल सही और सटीक जानकारी मिलेगी।
नेक्स्ट बात करते हैं यूपी पीसीएस नई भर्ती सूचना के बारे में। तो यूपी पीसीएस की नई vacancy आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है और यह vacancy 10 जनवरी से पहले हर हाल में देखने को मिल जाएगी। और यह 10 जनवरी हम मैक्सिमम बता रहे हैं, वैसे आपको जनवरी के फर्स्ट वीक में ही यूपी पीसीएस की नई vacancy देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं AE vacancy के बारे में। तो AE vacancy कब आने वाली है, तो AE vacancy के बारे में कल के न्यूज़पेपर में निकला हुआ था, इसको एक बार देख लेते हैं। तो परीक्षा योजना के इंतजार में अटकी AE की भर्ती, तो राज्य कृषि सेवा परीक्षा के पाठ्यक्रम में भी होना परिवर्तन। <clears throat> परीक्षा योजना और समकक्ष अर्हता के निर्धारण के इंतजार में सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा के तहत सहायक अभियंता के पदों पर भर्ती अटकी हुई है। वहीं राज्य कृषि सेवा के पदों पर भर्ती के लिए पाठ्यक्रम में परिवर्तन होना है। अगर ये प्रक्रिया समय से पूरी हो गई होती तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी upsssc इसी वर्ष इन भर्तियों का विज्ञापन जारी कर देगा। अब अगले साल ही दोनों भर्तियों का विज्ञापन जारी होगा। इसमें जो है अधियाचन मिले तीन माह से अधिक समय बीत चुके हैं और कुछ पद और इसमें ऐड होंगे, तो पाठ्यक्रम में परिवर्तन होना है। इसके वजह से पाठ्यक्रम में संशोधन के बाद ही पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। सूत्रों का कहना है कि प्रक्रिया अंतिम दौरे पर है और जल्द ही विज्ञापन आपको देखने को मिलने वाला है। तो यही vacancy भी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी। और थोड़ा सा अर्हता को लेकर यहाँ पर जो विज्ञापन जारी आपकी हो सकता है कि आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दें यहाँ पर कि AE में हो सकता है दो पेपर हो, प्री और मेंस, जहां तक संभावना है। तो AE में हो सकता है दो पेपर हो, इसी को लेकर थोड़ा सा दिक्कत है। तो जैसे ये चीज़ें सॉल्व होती हैं यह विज्ञापन आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बस थोड़ा सा वेट और करिए, AE का विज्ञापन आपको देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ के result के बारे में। तो देखिए lekhpal का result फाइनली जारी हो गया है। अब जूनियर असिस्टेंट का result देखिए बहुत जल्द जारी होगा। तो जूनियर असिस्टेंट वाले जितने लोग यहाँ पर जिनके इस पर कट ऑफ पर वीडियो बहुत जल्द आएगी, ठीक है। तो जिन कैंडिडेट्स का उतने मार्क्स के रेंज में है वो लोग अपनी टाइपिंग जो है लगातार करते रहें। तो कट ऑफ पर वीडियो बहुत जल्द एक से दो दिन में यहाँ जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ के लिए जल्द ही जेन्युइन कट ऑफ की वीडियो आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं मुख्य सेविका के result के बारे में। तो मुख्य सेविका के result देखिए, अभी मुख्य सेविका का सुनवाई कोर्ट में जो है पाँच जनवरी को लगा हुआ है। तो बस पाँच जनवरी के बाद जो भी अपडेट होगा आपके साथ शेयर कर देंगे। बाकी मुख्य सेविका का result पाँच जनवरी के बाद जो भी होगा उसके बाद आपको क्लियर बताएंगे कब इसके result पर काम होगा।
नेक्स्ट बात करते हैं UP triple S C JE vacancy के बारे में। तो UP triple S C JE की vacancy आपको हर हाल में यूपी ट्रिपल एस सी जो पेट है, पेट 2022 के माध्यम से ही देखने को मिलने वाला है। इस चीज को आप 100% नोट कर लीजिए। यानी यूपी ट्रिपल एस सी जेई का विज्ञापन आपको पेट 2022 के माध्यम से ही देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं एजीटीए विज्ञापन। तो एजीटीए विज्ञापन आपका लगभग कितने पदों पर आने वाला है? तो लगभग आपको 4000 पदों पर एजीटीए का विज्ञापन जारी होने वाला है। और UP triple S C JE में पदों की संख्या की बात करें तो इसमें लगभग 1500 पद रहने वाले हैं। अगर इसमें सबसे पहले कौन सा विज्ञापन जारी होगा इसकी अगर प्राथमिकता की बात करें तो इसमें जहां तक संभावना है आपका एजीटीए का विज्ञापन या जेई के विज्ञापन में अगर बात करें तो यहाँ पर 60% चांस है आपका जेई का विज्ञापन सबसे पहले जारी होगा और 40% चांस है आपका एजीटीए का विज्ञापन जारी हो सकता है। ठीक है, तो दोनों विज्ञापन देखिए पेट 2022 के माध्यम से ही निकाले जाने हैं। तो देखते हैं सबसे पहले कौन सा विज्ञापन आएगा। वैसे जहां तक उम्मीद है कि जेई का विज्ञापन सबसे पहले देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं आईटीआई instructor परीक्षा के बारे में। तो आईटीआई instructor परीक्षा जो 2406 पद लगभग थे, तो इसकी इसके एग्जाम जो है आपको जनवरी के लास्ट और फरवरी के फर्स्ट वीक तक देखने को मिल सकते हैं। तो आप लोग आईटीआई के instructor जितने लोग यहाँ पर इस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से करिए और इसका एग्ज़ाम आपको जनवरी के लास्ट और फरवरी के फर्स्ट वीक तक देखने को मिल सकता है। उसी प्रकार एक्सरे टेक्नीशियन का भी एग्जाम इसमें काफ़ी कम कैंडिडेट है, इसलिए इसका भी एग्जाम आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो इसके रेफरेंस में देखिए नोटिस से बहुत जल्द देखने को मिलेगी। बाकी lekhpal की वजह से और वैकेंसियों पर काम नहीं हो पा रहा था तो lekhpal का final result जारी कर दिया गया है। तो जिन अभ्यर्थियों का हो, हो, हो गया है उन सभी अभ्यर्थियों को कांग्रेचुलेशन, और जिनका नहीं हुआ है वो लोग अपनी नेक्स्ट vacancy की तैयारी में लग जाएं, यानी जो 5512 पदों की Junior assistant की परीक्षा है उसके लिए जी जान से लग जाएं, क्योंकि इसमें बहुत ही कम कट ऑफ पर इसमें सिलेक्शन होने वाला है Junior assistant 5512 पदों पर। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के साथ जरूर जुड़ें, क्योंकि यहाँ से जो भी जानकारी दी जाती है बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।